एक हालिया रिपोर्ट ने भारतीयों की सेहत को लेकर चिंता बढ़ा दी है। रिपोर्ट में कहा गया है कि पूरे भारत में नॉन कम्युनिकेबल यानी कि गैर संक्रामक रोगों का आंकड़ा तेजी से बढ़ता जा रहा है। अपोलो हॉस्पिटल के हेल्थ ऑफ नेशनल रिपोर्ट के चौथे संस्करण में भारत को cancer capital of the world यानी कि दुनिया की कैंसर राजधानी कहा गया है। रिपोर्ट के मुताबिक हर तीन में से एक भारतीय प्री डायबिटिक है, हर तीन में से दो भारतीय प्री हाइपरटेंसिव है और हर दस में से एक भारतीय डिप्रेशन से जूझ रहा है। कैंसर, डायबिटीज, उच्च रक्तचाप, हृदय संबंधी रोग और मानसिक बीमारियां भारत में गंभीर स्तर पर पहुंच गई है, जो देश के स्वास्थ्य पर बहुत असर डाल रही हैं। रिपोर्ट में जिस बीमारी को लेकर सबसे अधिक चिंता बताई गई है वो है कैंसर। भारत में कैंसर के बढ़ते मामले वैश्विक कैंसर के मामलों को पीछे छोड़ रहे हैं, जिस कारण भारत को कैंसर की नई राजधानी कहा जा रहा। और रिपोर्ट में इस बात को लेकर चेतावनी भी दी गई कि कम उम्र में ही प्री डायबिटिक, प्री उच्च रक्तचाप और मानसिक बीमारियों का खतरा बढ़ता जाता है। और भारत में महिलाओं में सबसे अधिक breastcancer, सर्वाइकल कैंसर और गर्भाशय का कैंसर हो रहा है, जबकि पुरुषों में फेफड़ों का कैंसर, मुंह का कैंसर और प्रोस्टेट कैंसर आम हो गया है। और रिपोर्ट में साथ ही ये भी कहा गया कि भारत में कैंसर का पता लगने की औसत आयु अन्य देशों की तुलना में कम है, लेकिन इसके बावजूद देश में कैंसर जांच दर अभी भी बहुत कम है। और खतरे से बचने के लिए क्या कुछ उपाय है वो भी आपको बताते चले। रिपोर्ट में कहा गया है कि इन सभी खतरों से बचने के लिए नियमित तौर पर हेल्थ चेकअप जरूरी है। ब्लड प्रेशर और बॉडी मास इंडेक्स की निगरानी पर भी जोर दिया गया ताकि हृदय संबंधी बीमारियों का खतरा कम हो। अपोलो हॉस्पिटल की vice chairperson doctor Preeti Reddy ने भी जोर देते हुए ये कहा कि गैर संक्रामक रोगों पर एक साथ काम करने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि हम मानते हैं कि स्वास्थ्य क्षेत्र और राष्ट्र को एक साथ आकर काम करने की जरूरत है ताकि हम ईमानदारी के साथ गैर संक्रामक रोगों से लड़ सके। रिपोर्ट के निष्कर्ष से जो बात सामने आई है उससे पता चलता है कि हमें तत्काल कैंसर की महामारी, डायबिटीज, उच्च रक्तचाप, मोटापे और बाकी बीमारियों से लड़ने से उनसे बचाव करने की जरूरत है।